मैं रुखसार हसन,
मोहम्मद वकास।
मैं रहमतुल्लाह।
आप देख रहे हैं World Real Reaction YouTube channel. Video अच्छा लगे चैनल subscribe like share जरूर कर दें। तो चलते हैं वीडियो का प्रशांत की वीडियो वीडियो टाइटल है world reacts as India launches Chandrayaan 3, कि वर्ल्ड किस तरह, पूरी दुनिया किस तरह रिएक्ट किया है इंडिया के Chandrayaan 3 मिशन पर। पहले देखते हैं वीडियो, फिर देते हैं रिएक्शन।
नमस्कार, वेलकम टू worldaffairs. मैं हूं prashantdhawan। नाउ पूरी दुनिया का मीडिया आज के समय एक ही टॉपिक पे बात कर रहा है, भारत का Chandrayaan 3 मिशन। क्या ये सक्सेसफुल होगा? क्या इंडिया हिस्ट्री में अपना नाम स्वर्ण अक्षरों से as a space super power दर्ज कर पाएगा या नहीं? नाउ यहां पर आप देख पाओगे सीएनएन का आर्टिकल है, India launches historic Chandrayaan 3 mission. उसके अलावा जो यूरोपियन स्पेस एजेंसी है वो लोग इस पर कमेंट कर रहे हैं कि हम लोग ग्राउंड सपोर्ट प्रोवाइड करेंगे Chandrayaan 3 के लिए। न्यूयॉर्क टाइम्स इसके बारे में लिख रहा है। दुनिया भर में आप देखोगे ना इस पर चर्चा हो रही है और आने वाले 40 दिन ना बिल्कुल एक्साइटमेंट से भरे होंगे। दिल ऑलमोस्ट आप कह लीजिए धक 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 कर रहा होगा, क्योंकि देखिए अभी तो Chandrayaan 3 टेक ऑफ हुआ है, धरती से ये अब अंतरिक्ष की तरफ बढ़ चुका है, मगर ये मून के सरफेस पर अपने लैंडर, अपने रोवर के साथ पहुंचेगा अगस्त 23 से लेकर अगस्त 24 के आसपास। तो हमारे पास अभी 40-41 डेज का इंतजार है। जी हाँ, पेशेंटली हमको वेट करना होगा। धीरे धीरे Chandrayaan 3 पहुंचेगा मून की तरफ और उम्मीद है कि इस बार हम लोग सक्सेसफुल हो जाएं। सो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Chandrayaan 3 के बारे में। Chandrayaan 3 के अलावा और कौन-कौन से मून मिशन आने वाले हैं ये हम जानेंगे और ये भी डिस्कस करेंगे कि यूएसए इतना ज़्यादा इंटरेस्टेड क्यों है Chandrayaan 3 में, ये क्लोजली फॉलो क्यों करेंगे इस मिशन को। बहुत कुछ यहाँ पे आपको जानने को मिलेगा। मगर आगे बढ़ने से पहले आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है कि Chandrayaan 3 मिशन में रफली कितना खर्चा आया है, इस मिशन की कॉस्ट क्या है। ये है यहाँ पे आपकी ऑप्शन 615 करोड़ रुपए, 2002 करोड़ रुपए, 1000 करोड़ रुपए या, या फिर 69 करोड़ रुपीस। कमेंट सेक्शन में करिए उत्तर, सही आंसर आपको मिलेगा वीडियो के एंड में। अच्छा, तो सबसे पहले ना मैं आपको दिखाना चाहता हूं ये फोटो। ये फोटो अपने आप में हिस्टोरिक है। ये लुखोद वन का रेप्लिका है। लुखोद वन पहला ह्यूमन बींग्स द्वारा बनाया गया एक रोवर था। जी हाँ, ये रोवर यूएसएसआर, जो आज के समय रशियन फेडरेशन बन चुका है, रशियंस ने लॉन्च किया था मून की तरफ। और यहाँ पे आप देख पाओगे कितने नाजुक पहिए हैं इसके, बट इन पहियों के साथ भी लुखोद वन मून के सरफेस पे चला था और इसी के साथ यूएसएसआर ने यूएसए को बीट कर दिया था मून पर एक रोवर उतारने के कंपटीशन में। जी हाँ, कई लोग सोचते हैं कि सिंस नील आर्मस्ट्रॉन्ग पहुंच गए थे मून पर तो उसके बाद यूएस हर जगह आगे निकल गया होगा, मगर नहीं, यूएसएसआर ने काफी जगह यूएसए को बीट किया था। खैर, लुखोद वन के बाद आप देखोगे तो फिर अमेरिकन्स ने भेजा अपना भारी भरकम अपोलो लूनर रोविंग व्हीकल। ये अमेरिकन्स ने मून पर उतारा था 1971 में। जो यूएसएसआर का लुखोद वन था ये 1970 में मून के सरफेस पर चला था। और यहाँ पे आप देख पाओगे अमेरिकन ने इतना बड़ा रोवर उतारा कि लिटरली इस पर सीट्स हैं एस्ट्रोनॉट्स के बैठने के लिए। अमेरिकन एस्ट्रोनॉट्स लिटरली इस रोवर पर बैठकर मून के सरफेस पर चल चुके हैं। ना ये सब हुआ था 1970s में, कमाल का डेकेड था 70s। उसके बाद हम आते हैं सीधा 2010 के बाद, तो 2016 में चाइना ने अपना U2 रोवर मून के सरफेस पे उतार दिया। ये भी चाइना के लिए ऐतिहासिक था, पहला एशियन कंट्री जो मून के सरफेस पर सॉफ्ट लैंडिंग करके पहुंच गया। नाउ अब क्वेश्चन आता है कि क्या इंडिया चौथा देश बन सकता है? क्या हम फाइनली ये अकॉम्प्लिश कर सकते हैं? देखिए, Chandrayaan 3 बहुत हद तक सक्सेसफुल हो सकता है, क्योंकि आप अगर चंद्रयान 2 से इसको कंपेयर करोगे ना तो चंद्रयान 2 बहुत कॉम्प्लेक्स था, काफी मुश्किल मिशन था। चंद्रयान 2 में इंडिया का प्लान ये था कि इकट्ठा ना हम मून पर एक ऑर्बिटर जो मून को ऑर्बिट करेगा ये लॉन्च करेंगे, साथ में उसी ऑर्बिटर से कनेक्टेड होगा एक लैंडर और लैंडर के अंदर होगा एक रोवर। अमेरिकन्स ने भी देखा था इसको और ये कहा कि ये मिशन बहुत ही कॉम्प्लेक्स है, इंडिया ने एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क लिया है और हम लोग ऑलमोस्ट सक्सेसफुल हो ही गए थे। We were that close. Last moment पर जो लैंडर था ये प्रॉपरली लैंड कर नहीं पाया, मून के सरफेस पर क्रैश कर गया, मगर रोवर आज भी प्रॉपरली काम कर रहा है। तो चंद्रयान 2 में आप कह सकते हैं कुछ सक्सेस मिली, कुछ फेलियर्स भी साथ में लगे, 100% सक्सेसफुल मिशन नहीं था ये। मगर इस बार Chandrayaan 3 में मिशन ज्यादा सिंपल है, इतना जटिल नहीं है जितना चंद्रयान 2 में था, क्योंकि Chandrayaan 3 में ना कुछ ऐसा नहीं है कि पहले रोवर ऑर्बिट स्टार्ट कर देगा, उससे डिटैच होगा लैंडर, वो पहुंचेगा मून के सरफेस पर, नहीं, सीधा जो भी पेलोड है वहां पे एक लैंडर है। आज के समय इसरो का एक ही टारगेट है Chandrayaan 3 के अंडर कि मून के सरफेस पर एक लैंडर, विक्रम लैंडर, उसको लैंड करना है। फिर विक्रम लैंडर का जो दरवाजा है खुलेगा और अंदर से निकलेगा प्रज्ञान रोवर, और 14 दिनों तक ये रोवर मून के सरफेस पर चलेगा। अब यहाँ पे आपका एक सवाल ये भी आएगा कि मैंने कहा था कि यूएस बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड होगा Chandrayaan 3 को लेकर, तो इसका रीज़न क्या है? रीज़न आपको समझाता हूँ ना। एक सेकेंड के लिए यहाँ पर देखो, ये धरती पे अगर हम जूम इन करें, ये यहाँ पे है planet Earth. Now planet Earth का जिस तरीके से नॉर्थ पोल है, साउथ पोल है, नॉर्थ पोल ऊपर जहाँ पे आर्टिक है, नीचे साउथ पोल जहाँ पे एंटार्क्टिका है, उसी तरीके से मून का भी नॉर्थ पोल और साउथ पोल है। यहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, ये यहाँ पे अगर मून को हम देखें तो मून का ऊपर ये नॉर्थ पोल है, नीचे साउथ पोल है। तो Chandrayaan 3 कहाँ पे लैंड करेगा? मून के साउथ पोल में। और इसका रीजन क्या है? रीजन देखिए, ये माना जाता है कि मून का जो साउथ पोल है यहाँ पर पानी होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा है कंपेयर टू नॉर्थ पोल। नाउ जब मैं पानी कहता हूँ इसका मतलब ये नहीं कि झील बह रही है, नदियाँ बह रही है, ज्यादातर क्रिस्टलाइज्ड आइस फॉर्म में होता है पानी यहाँ पर। तो इसलिए साउथ पोल में हम लोग अपना मिशन भेज रहे हैं, Chandrayaan 3 भेज रहे हैं।
नाउ नासा यहाँ पर इंटरेस्टेड इसलिए है Chandrayaan 3 के डेटा को लेकर क्योंकि अर्थमिस मिशन के अंडर नासा भी जो अपने एस्ट्रोनॉट्स भेजेगा ना मून पर, वो भी साउथ पोल में ही भेजने वाला है। और हाँ, कुछ लोगों को ये भी डाउट है कि इंडिया भी क्या यूएसए के साथ मून पर जाएगा। तो देखिए, इंडिया ने अर्थमिस अकॉर्ड साइन किए हैं। जैसे मैंने अपनी वीडियो में आपको बताया था कि इंडिया ने अर्थमिस अकॉर्ड साइन किए हैं, ये नॉन बाइंडिंग इन नेचर होते हैं, तो इंडिया को कोई यहाँ पर you know बंदिश नहीं है कि हमें भी यूएस के साथ जाना पड़ेगा या उनके मिशन का पार्ट बनना पड़ेगा। मगर यूएसए ने, व्हाइट हाउस ने अपने डॉक्यूमेंट्स में ये कहा है कि इंडियन एस्ट्रोनॉट्स को ये लोग इवेंचुअली चाहते हैं कि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में भी लेके जाएं। तो इसलिए Chandrayaan 3 का जो पेलोड, जब मैं पेलोड कहता हूं तो मतलब कि कौन कौन से इक्विपमेंट लगे हुए हैं Chandrayaan 3 में। तो Chandrayaan 3 का जो रोवर है प्रज्ञान रोवर, उसमें दो बहुत ही इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है, और भी इक्विपमेंट है मगर ये दो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। एक तो है ए पी एक्स एस और दूसरा है एल आई बी एस। ये इसकी फुल फॉर्म है laser induced breakdown spectroscope. Now इन दोनों इक्विपमेंट का काम ये होगा कि मून के सरफेस की जो केमिकल कॉम्पोजिशन है ये स्टडी करे, जो लूनर सॉइल है, जो मून की सॉइल है, इसको स्टडी करे, और वो सब डेटा इंडिया के पास आएगा। इस डेटा को लेकर यूएस बहुत ही इंटरेस्टेड होगा क्योंकि इसी एरिया के आसपास इनके एस्ट्रोनॉट्स उतरेंगे। ना सिर्फ उतरेंगे, यूएसए तो चाहता है कि यहाँ पर एक प्रॉपर लूनर बेस बनाया जाए, तो इसलिए यूएस बहुत ही इंटरेस्टेड है Chandrayaan 3 को लेकर। और उस सब के अलावा अगर हम लॉन्च कैपेसिटी की बात करें, मैं देख रहा था जब Chandrayaan 3 की लॉन्च वीडियोस दुनिया भर में वायरल हो रही थी तो कई अमेरिकन ने यह कहा कि थ्रस्ट कमाल का है, जिस स्पीड से Chandrayaan 3 ने टेक ऑफ किया है ना, ये कमाल का है। तो मैं इसका रीजन आपको बता दूं कि Chandrayaan 3 को लॉन्च करने के लिए हम यूज कर रहे हैं एल वी एम थ्री को। इससे पहले चंद्रयान 2 को लॉन्च करने के लिए हमने यूज किया था G S L V M K three का। एल वी एम थ्री देखिए जी एस एल वी सीरीज से ज़्यादा पावरफुल है, ज़्यादा लोड कैरिंग कैपेसिटी है इसकी। और पर लॉन्च के अगर एक बार आपको एल वी एम थ्री से अंतरिक्ष में कुछ पहुंचाना है, चाहे सैटेलाइट पहुंचानी है, कुछ आपको दूरबीन पहुंचानी है, कुछ भी आपको पहुंचाना है अगर अंतरिक्ष में, तो एक लॉन्च की यहाँ पर कॉस्ट आती है 500 करोड़ रुपए। इससे आपको थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा यहाँ पर कि कितना खर्चा आया है Chandrayaan 3 मिशन में। और फाइनली आप में से कुछ लोगों का एक सवाल ये भी हो सकता है कि आज के समय बात की जा रही है कि Chandrayaan 3 के तुरंत बाद रशिया भी एक मून मिशन लॉन्च करेगा लूना 25 के नाम से। इसको लेकर कुछ लोगों ने मीम्स भी बनानी स्टार्ट कर दी जहां पर इंडिया का Chandrayaan 3 घूर रहा है रशिया के लूना 25 को। तो मैं वैसे आपको बता दूं, हमें लूना 5 को देखकर कहीं से भी नर्वस होने की आवश्यकता नहीं है। ऐसा नहीं है कि you know कहीं से अगर हमारे मिशन में कुछ गड़बड़ हो गई तो रशिया सक्सेसफुल हो जाएगा, फिर से हमें अजीब लगेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि रशिया का मिशन कंप्लीटली डिफरेंट है। हमारा मिशन क्या है, पहले लैंडर लैंड करेगा, उसके बाद लैंडर से निकलेगा एक रोवर।
रशिया का जो मिशन है ये डिफरेंट है, ये प्राइमरली बस एक लैंडर को ही लेके जा रहे हैं, इसमें कोई रोवर नहीं होगा। तो लूना 25 कंप्लीटली डिफरेंट है। कुछ खास कंपटीशन मैं नहीं कहूंगा कि इंडिया रशिया का है। इवन इसके बाद जो जापान का भी मिशन आएगा वो भी काफ़ी डिफरेंट है। बट अभी के लिए बस हमें इंतज़ार करना होगा। 40 डेज का वेट है, फोर्टियथ या फिर फोर्टी फर्स्ट डे में हमको पता लग जाएगा कि Chandrayaan 3 किस तरीके से लैंडिंग करता है मून पर। और मैं आपको ये बता दूं, इंडिया का रोवर जब मून पर चलेगा ना, तब आप देखिएगा दुनिया कैसे सेलिब्रेट करती है, इंडिया को कहां कहां से कॉन्ग्रेचुलेशन आएंगी। बाइडन, मैक्रॉन, पुतिन सब लोग कॉन्ग्रेचुलेट करेंगे इंडिया को और इंडिया की एक नई इमेज दुनिया में आएगी। दुनिया भर के लोगों को पता लग जाएगा कि इंडिया के पास अब ये काबिलियत है कि हम मून पर प्रॉपरली एक रोवर चला सकते हैं। तो बस थोड़ा सा इंतजार है और उसके बाद हम सब लोग मिलकर सेलिब्रेट करेंगे, होपफुली मिलकर इस बार सेलिब्रेट करेंगे। ना फाइनली वापस आते हैं क्वेश्चन की तरफ कि Chandrayaan 3 मिशन की कॉस्ट क्या है। मैंने आपको बता दिया कि जो इसका बस लॉन्च करने का ही खर्चा है वही 500 करोड़ रुपए है। बाकी 115 करोड़ रुपए की जो कॉस्ट आई है ये यहाँ पर लैंडर और रोवर बनाने की, तो टोटल कॉस्ट यहाँ पे हमारी हो गई 615 करोड़ रुपए रफली। ये कॉस्ट है Chandrayaan 3 मिशन की। फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि unacademy की एक मैसिव सेल चल रही है इस वक्त। यूजुअली unacademy का डिस्काउंट होता है 10%, आज के समय ये डिस्काउंट बढ़ के 50% हो चुका है। आप चाहें तो यूपीएससी कोर्स कर सकते हैं परचेज unacademy का। कमेंट सेक्शन में जाओ, यहाँ पे आपको पिन कमेंट में लिंक मिलेगा यूपीएससी कॉम्बो का, इस लिंक पर करो क्लिक और यहाँ पे आप परचेज कर पाओगे unacademy का यूपीएससी कॉम्बो कोर्स। मगर जो प्राइसेस यहाँ पर लिखे हैं ये पे करने की जरूरत नहीं है, सिंपली यहाँ पर कोड डालिए PD10 और प्राइसेस गिरना स्टार्ट हो जाएंगे। तो अगर आप एक कॉलेज स्टूडेंट हैं, आपके पास टाइम है 2-3 साल का, आप रुक कर।
तो जी वीडियो ही ख़त्म, चलें ये भी अच्छा हो गया। प्रशांत की वीडियो से हमें काफ़ी यार देखें, जितनी वीडियो देख रहे हैं उतना ज़्यादा हमारा इसके बारे में नॉलेज बढ़ता जा रहा है, बातें पता चल रही है।
बातें पता चल रहा है, हाँ, उनके बारे में।
और हम कोशिश करें कि आप इस पर ही वीडियो लेकर आएँ और आपके साथ हम अपना भी एक्सपीरियंस, अपनी खुशी भी, क्योंकि ये अब इंडिया की भी खुशी है। मुझे तो खुशी होती कि भाई उनका ये मिशन कामयाब हो। और एक सवाल मेरा बड़ा इधर ना मेरे जहन में चल रहा था जब मैं वीडियो देख रहा था, वो मैं बाद में एंड पर करूँगा। अच्छा, मैं पता नहीं था इस पर कितनी कॉस्ट आई है, वो thanks प्रशांत साहब उन्होंने बता दिया कि 615 करोड़, वो पाकिस्तानी हों तो काफ़ी ज़्यादा करोड़ बनते हैं, तो काफ़ी ज़्यादा मालियत है। वो तो खैर बात पैसे की नहीं है, बात है दिमाग की। अगर पैसे की बात होती तो हर कोई ये कर लेता। क्या यूरोप के पास पैसा कम नहीं है? सबके पास पैसा है पाकिस्तान के अलावा। <laughs> पाकिस्तान के अलावा सबके पास पैसा है, लेकिन यूरोप भी अभी कोई सक्सेसफुल नहीं हो सका। इंडिया चौथा भी मुल्क है, और अगर उसने ये पानी या ये जो जिस जगह पर वो लैंड कर रहे हैं अगर वो खोज निकाला तो वो पहला मुल्क होगा इंडिया।
और साथ साथ एक वीडियो में हमें यह पता चला था कि ये चंद्रयान मिशन थ्री से मतलब कि पता चलेगा कि ये दुनिया कैसे बनी, एक वीडियो में हमने सुना था। लेकिन ये प्रशांत सर ने बताया कि अगर उधर पानी क्रिस्टल की फॉर्म में मिल गया, सॉफ्ट लैंडिंग होगी, तो पूरा जो जो है ना यूएसए जो है वो उसकी नज़रें इस पर, क्योंकि यूएसए का नेक्स्ट प्लान ही उस जगह पर लैंड करना है जहाँ पर ये इंडिया का Chandrayaan 3 लैंड करने वाला, सॉफ्ट लैंडिंग करने वाला है, क्योंकि उधर उनके उतरेंगे वो क्या है एस्ट्रोनॉट्स। अगर वो उतरेंगे तो ज़ाहिर बात है वो उनके लिए अपॉर्चुनिटीज़ है कि अगर उधर इंडिया का कामयाब होता है तो उनको उधर से इंफॉर्मेशन काफ़ी ज़्यादा मिलेगी। और यकीन करें जिस तरह ये उतरेगा ना, तुम धूमें देखना इंडिया के पूरी दुनिया में,
इसी तरह है। वो बोल रहा था ना, अभी लोग जो है ना अप्रिशिएट करेंगे हम लोगों को।
धूमें देखना तुम इंडिया के। अभी बहुत धूमें, अभी जब लॉन्च हुआ तो ये पूरी दुनिया में खलबली मच गई है तो यार इंडिया पहुंचने जा रहा है।
हाँ अभी अभी लॉन्च हुआ है यानी कि
इंडिया ने
चालीस दिन है ये, हर दिन जो है ना इंटरेस्टिंग है।
इंटरेस्टिंग ये नई से नई रिपोर्ट मिलने वाली है। आ, मेरा ख्याल में इस पर लाइव भी करना चाहिए। लाइव आप चल ही रहा होगा ना किसी चैनल पर कि आप कहाँ पहुँचा, क्या किस कंडीशन में हमारा चंद्रयान का मिशन कहाँ पहुँचा, उसके अब थ्रो क्या है, उसकी स्पीड क्या है, उसकी डायरेक्शन क्या है, ये सारी चीज़ें काउंट हो रही होंगी। हम हम तक तो नहीं पहुँच
बिल्कुल बिल्कुल भाई, वो तो चौबीस घंटे आंखें लगा के बैठे हैं ना भाई, तो इस तरह तो नहीं।
बैठे चौबीस घंटे चालीस दिन चालीसवां चिल्ला, हम इसे अपनी ज़बान में कहते हैं चिल्ला।
चालीस दिन उन लोगों ने बिल्कुल उनके साथ कनेक्ट हैं। हाँ।
भाई हम हमारे जो है ना, मैं चिल्ला बता दूं थोड़ा सा, ये इंटरेस्टिंग था आ गई एक बात, बाद में बात करेंगे जो मेरे जहन में एक दिमाग है इसके बारे में, इस सवाल था मेरे दिमाग में। चिल्ला होता है कि हर एक मज़हब की लिहाज से मैं बात करूं तो चिल्ला कोई भी वली जो होता है ना, खास दिन होता है, चालीस दिन बैठ कर मतलब अपनी इबादत करता है, उसके बाद उसको मतलब कि ना वो मिलती है, सक्सेस मिलती है, अक्सर को मिल जाती है जो जिस मकसद के लिए भी वो कर रहा होता है।
इबादत अपनी अपनी मदद के
तो यह भी इंडिया के लिए भी एक चिल्ला है, ये चालीस दिन है। और मैं ये कहता हूँ अगर ये चिल्ला है ना चालीस दिन का, तो मैं कहता हूँ इनको सफलता मिलेगी।
अच्छा, क्वेश्चन क्या था आपका फिर मैं?
क्वेश्चन मेरा ये है, मेरे जहन में बड़ा दिमाग में कि नाइनटीन सिक्सटी, नाइनटीन सेवेंटीज़ के दौर में इंडिया अपना जा चुका था, रशिया भी जा चुका था, और उसके बाद जा चुका था अमेरिका भी जा चुका था, लेकिन फिर इतने साल का गैप क्यों आया? मतलब कि ये फिर मून मिशन स्टॉप क्यों हुआ? यानी कि तीस चालीस साल बाद अब, या इससे भी ज़्यादा सत्तर साल हो चुके हैं। अगर दो हज़ार उन्नीस सौ सत्तर की बात तीस साल वो तो बीस साल ये, कम अज़ कम चालीस से पचास साल हो गए हैं। उसके बाद रशिया ने भी कोई खातर खा मिशन नहीं भेजा, उसके बाद कोई खातर खा इतना डेवलपमेंट यूएसए ने भी नहीं की, क्या वजह है?
यार देखने को रुखसार भाई, देखने को तो ये
हालांकि नाइनटीन सेवेंटी और सिक्सटी के दौर में आपस में बहुत ज़्यादा रेस थी रशिया की और यूएसए की, लेकिन उसके बाद ये दोनों कंट्रीज खामोश हो गए, इनका कोई इतना खास कोई खातर खा मिशन मेरे नज़र से तो नहीं गुजरा। हो सकता है कि उनके कोई मिशन और भी जाते रहे।
आपको पता ना भाई, मेरी बात सुने, मेरा ज़ाती तौर पे ये नॉलेज है, यूएसए अब खामोश होकर बैठा है। इंडिया ने ये जो है ना प्रोजेक्ट इनका ये कामयाब हो जाता है, लैंडिंग अच्छी हो जाती है, उनके मुताबिक हो जाती, तो फिर यूएसए कुछ इनसे यानी कि मदद लेगा।
हम्म हम्म।
आपको पता है जहाँ वो लैंड करेगा उधर क्या क्या यानी कि वो इस तरह की कहता है मैं खुद अकेला शायद ये भी हो सकता है भी मैं इतने ज़्यादा ये अमाउंट नहीं लगा सकता हूँ, किसी के यानी कि पता चल जाए इस तरह होता है, इस तरह होता है।
इंफॉर्मेशन मिलेंगी,
एक कमाल है वैसे ना, बड़ी बहुत बड़ी अचीवमेंट है, जितनी भी कहें <clears throat> कहें अल्फाज में बयान नहीं कर सकते, बहुत बड़ी है।
बहुत बड़ी चीज।
तो अप्रिशिएट का इसमें भाई पूरी कौम का जो है ना इसमें खून पसीना जो है वो शामिल है, मेहनत उनकी।
अगर जब मेरी तो यही अब ख्वाहिश है कि दुनिया अब ये इंडिया जो है लैंड करे, ये Chandrayaan 3 लैंड करे, जो है ना वो लूना 25 की बात कर रहा था जो रशिया स्टैंड बाई पर अभी रेडी है कि उसने भी भेजना है अगस्त में, लेकिन उसका इंडिया से जो मिशन है वो कम है। उन्होंने सिर्फ और सिर्फ लैंड सॉफ्ट लैंडिंग वाला उनके पास रोवर नहीं है, मतलब वो जो निकल कर चले गए ना चांद की धरती पर और उधर से जांच पड़ताल इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर इस धरती में कौन कौन से एलिमेंट्स हैं, पानी है कि नहीं है, जो इंडिया जा करने जा रहा है, अगर इंडिया को पानी मिल गया तो कॉलोनी बसाई जा सकती है उधर चांद पर, जिस तरह मार्स पर एलन मस्क जो है वो भी कोशिश कर रहा है,
इंफॉर्मेशन कर नहीं भाई, मैं, मैंने मैंने सुना था कि रशिया को पानी वहां से दरियाफ्त हो गया था,
हो भी सकता है। मैं मेरी इसके बारे में इतनी इंफॉर्मेशन
मैंने एक न्यूज़ पढ़ी थी।
रुखसार भाई इंसान को अल्लाह पाक ने कितना ज़हन वसी दी है यार, बड़े बड़े कैसे काम कर कहते हैं।
बड़ा दिमाग है।
खला में जो है ना एक होटल तैयार हुआ है, पता नहीं किसी यूरोपीय कंट्री के, ये मैं तो मैंने सुना है, मानता नहीं हूँ।
हाँ वो एक जहाज बिल्कुल है, वो
कहते हैं भाई इतनी तादाद में ना वो दुनिया का महंगा तरीन वो होटल है, यानी कि चंद लोग रह सकते हैं।
बिल्कुल है, इस तरह ही है। नहीं खला में नहीं है, आसमान में है वैसे, खला में नहीं है भाई।
और आसमान और खला में क्या फर्क है
नहीं खला में तो बड़ा है, वो अर्थ से बाहर होता है।
बा
अच्छा तो इसमें बड़ी यार देखिए कि फिर भी बहुत बड़ा जो प्रोजेक्ट है कि एक खला में जो है ना अपना होटल बनाना।
यार। हमारी दुआ है आप जो है ना बहुत मुश्किल दिन अभी तक ये है भी जब जब तक वो पहुंचता नहीं आपके ऊपर मुश्किल है।
शुरुआत हो चुकी है, हाँ,
आप भरोसा रखें ऊपर वाले पे, इंशाल्लाह आप कामयाब मिलेंगे यार।
कामयाबी मिलेगी और हम भी खुश होंगे, हमें खुशी है,
हम लोग खुशी होगी, कोई इख्तलाफ नहीं इस चीज पे
लेकिन एक बात है, इससे ना पाकिस्तानियों को शायद कोई थोड़ा बहुत जो है ना शर्म महसूस हो
शर्म आ जाए नहीं
नहीं आएगी
जाए। नहीं नहीं यार, मतलब
आ, हो ही सवाल ही नहीं।
कभी भी नहीं आ सकती, कभी भी नहीं आते।
शर्म वाला जो जरासीम है ना, जरा शर्म वाला जो जरासीम है वो पाकिस्तान की अवाम और पाकिस्तान के लीडरान में है ही कोई।
लीडरान में नहीं है, खैर अवाम में तो है, इनके लीडर, लीडरान में नहीं है।
तुम में है, तुमने क्या किया आज तक कोई मिसाइल ये कोई कभी स्टडी करके कोई चीज़ नहीं बनाई है?
नहीं मैं तो स्टडी कर रहा हूँ ना, जब स्टडी करूँगा मुकम्मल स्टडी
हाँ इस तरह बनाई यार।
तुम्हारा कभी इस तरह ज़हन चला है जिस तरह उनके स्टूडेंट का चलता है?
करूँगा। मैंने भाई ए,
अभी माशाल्लाह तुम ट्वेल्थ में हो या ट्वेल्थ में हो, तो अभी आपने क्या ट्वेल्थ तक बनाया है?
या कोई चीज होती है भी यार मैं ज़हनी तौर पे ये चीज
चले बनाई कोई कॉपी कर लें।
मैंने मैंने वाकई बनाई है, मेरी बात सुने, कॉपी नहीं की मैंने ना। ए, पंखे वगैरह मैं वाकई छोटा तो बनाता रहता था, गाड़ी जो होती है ना थोड़ी वो मतलब कि नॉर्मल बनाता रहता था। अब मैंने छोड़ दिया, चार पाँच साल हो गए हैं।
चले जी खैर, हमारी दुआ कि ये लैंडिंग इनकी सेफ हो।
इंसान होता है ना बड़ा सीखता है, ये बड़ा होता जाता है छोड़ता जा रहा है, ये अजीब इंसान है।
मिलते हैं नई वीडियो में नाटक साथ, तब तक दीजिए इजाज़त, अल्लाह।